Hey what's up, this is Aman Paul and welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे mobile photography की और वो पांच मिस्टेक्स जो आपको अवॉइड करनी चाहिए। So without wasting any more time let's get started. सबसे पहली गलती है लेंस साफ ना रखना। मोबाइल की लेंस को रेगुलर साफ करना भूल जाना। ये आपके फ़ोटोज़ को धुंधला बना सकती है, सो लेंस हमेशा साफ रखें। दूसरी गलती है डिजिटल जूम का यूज़ करना। डिजिटल जूम से फ़ोटो की क्वालिटी कम हो जाती है। हमेशा कोशिश करें कि आप सब्जेक्ट के पास जाकर फ़ोटो लें, जिससे आपकी इमेज क्वालिटी अच्छी रहे। तीसरी गलती है ग्रिड लाइंस को इग्नोर करना। ग्रिड लाइंस आपको सही कंपोजिशन देने में मदद करता है, तो इसका इस्तेमाल कैसे करना है तो चलिए दिखाता हूँ आपको।
ओके, तो गाइस ग्रिड लाइंस को एनेबल करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को थ्री बार्स में क्लिक कर देना है। थ्री बार्स में क्लिक करने के बाद सिंपली आपको देखने को मिलेगा शो ग्रिड लाइंस। तो यहाँ पे सिंपली कर देना इसको एनेबल। आपका सेटिंग्स में भी रह सकता है। तो कुछ इस तरीके से ग्रिड लाइंस को एनेबल करके आप फ़ोटो खींच सकते हो।
मोबाइल फ़ोन्स में अलग अलग सेटिंग्स और मोड्स होते हैं। ऑटो मोड से बाहर निकलकर एक्सपोजर, वाइट बैलेंस और एचडीआर जैसे सेटिंग्स का इस्तेमाल करें, इससे आपके फ़ोटोज़ को बेहतर बना सकते हैं। आखिरी गलती है ज़्यादा एडिट करना अपने फ़ोटोज़ को। फिल्टर्स और एडिटिंग ऐप्स का इस्तेमाल करके अपने फ़ोटोज़ को ओवर एडिट करना आपके फ़ोटोज़ को अननेचुरल बना सकता है। तो हो सके तो एडिट को हल्का और सुधारने में ध्यान दें। तो ये रहा आज का mobile photography की फाइव मिस्टेक्स जो बिगिनर्स लोग ज़्यादा करते हैं। अगर आप भी करते तो इसे अवॉइड करिए और प्रैक्टिस करते रहिए, धीरे धीरे अच्छा हो जाएगा आपका फोटोग्राफी स्किल्स। सो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल पे अभी तक नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को भी ऑल में क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी न्यू वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। आपसे फिर से मिलूंगा ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।